तो मारवाड़ रियासत के इतिहास की सीरीज के इस पार्ट में हम बात करेंगे मारवाड़ के एक शासक Rao chandrasen rathore के शासनकाल के बारे में। ये वो शासक हैं जिनको इतिहास में कहा जाता है मारवाड़ का भूला बिसरा राजा, मारवाड़ का प्रताप, यानी महाराणा प्रताप से इनकी तुलना की जाती है, लेकिन उतनी बातें इनके बारे में नहीं की जाती, इनके बारे में हम उतनी बातें नहीं जानते जितनी हम महाराणा प्रताप के संबंध में चर्चा करते हैं। इसीलिए इनको कहा जाता है मारवाड़ का प्रताप या मारवाड़ का भूला बिसरा राजा या महाराणा प्रताप का पथ प्रदर्शक। ये सब इन इनके उपनाम हैं, इन नामों से इनको जाना जाता है। तो इस लेक्चर में हम राव Chandrasen के शासनकाल को लेकर चर्चा करेंगे। इससे पहले मारवाड़ रियासत का जो पिछला लेक्चर था उसमें हमने देख लिया था कि सन पंद्रह सौ बासठ ईस्वी में मारवाड़ के जो शासक थे राव मालदेव राठौड़, जो कि राव Chandrasen के पिता थे, तो राव मालदेव राठौड़ का निधन हो गया था और मालदेव राठौड़ ने अपनी मृत्यु से पूर्व उत्तराधिकारी को लेकर जो निर्णय लिया था उसके कारण ही अब मारवाड़ में गृह युद्ध यानी कि घर की लड़ाई उत्पन्न होने वाली है और उसी लड़ाई में कहीं ना कहीं Akbar द्वारा राजपुताना या मारवाड़ में इंटरफेयर करने के बीज भी पड़े हुए हैं। वहीं से Akbar को एक मौका मिलेगा कि वो मारवाड़ रियासत में इंटरफेयर करें। अब यहां तक पिछले लेक्चर में हो गया था। इस लेक्चर में हम क्या चर्चा करने वाले हैं, एक तो इनकी घर की लड़ाई के बारे में, जिसका परिणाम यह हुआ कि Akbar ने मारवाड़ रियासत में इंटरफेयर किया, Akbar के नागौर दरबार के बारे में, Akbar ने नागौर में जो दरबार लगाया उसके पीछे उसकी क्या राजनीतिक सोच थी, क्या राजनीतिक महत्वाकांक्षा थी, उस विषय पर हम चर्चा करेंगे। और मालदेव राठौड़ ने Akbar के साथ में जो संघर्ष किया, जीवन भर ये जंगलों में भटकते रहे, Akbar की सेना के साथ संघर्ष करते रहे, लेकिन अपना सिर नहीं झुकाया, Akbar की अधीनता स्वीकार नहीं की और अपनी स्वतंत्रता के ध्वज को बड़े कसकर इन्होंने पकड़ कर रखा। उन सब विषयों पर इस लेक्चर में हम चर्चा करने वाले हैं। तो शुरुआत करते हैं। देखिए, पंद्रह सौ बासठ में अपने पिता मालदेव राठौड़ की मृत्यु के पश्चात राव Chandrasen मारवाड़ के अगले शासक बने और इनका शासनकाल रहा पंद्रह सौ बासठ से और पंद्रह सौ इक्यासी तक का। ग्यारह जनवरी सन पंद्रह सौ इक्यासी में सारण के जंगलों में इनकी मृत्यु हो गई थी। सारण जो वर्तमान में आता है राजस्थान के पाली जिले में। अब देखिए, जब ये शासक बने तो अपने बड़े भाइयों पर इनको वरीयता दी गई। इनसे बड़े जो भाई थे राम सिंह थे, इसके अलावा उदय सिंह भी थे। उदय सिंह जो अब इनके बाद में आगे चलकर मारवाड़ के शासक बनेंगे, क्योंकि उन्होंने Akbar की अधीनता स्वीकार कर ली थी और वो कहलाएंगे मोटा राजा उदय सिंह के नाम से। तो मैं पॉइंट पर ही रहता हूं कि इन्होंने, ए, मा-, Chandrasen राठौड़ को जो है इनके बड़े भाइयों पर वरीयता दी गई थी और इनके बड़े भाई राम सिंह और उदय सिंह को छोड़ते हुए मालदेव राठौड़ की इच्छा के अनुसार Chandrasen को मारवाड़ का अगला शासक बना दिया गया था। Chandrasen ने, ए, मालदेव राठौड़ ने, इनके पिता मालदेव राठौड़ ने ऐसा क्यों किया, उसका कारण था एक रानी स्वरूप दे।
स्वरूप दे जिनसे मालदेव राठौड़ बहुत प्रेम किया करते थे और स्वरूप दे के प्रभाव के कारण ही स्वरूप दे के जो छोटे पुत्र थे Chandrasen राठौड़, उनको राज्य का उत्तराधिकारी घोषित कर दिया था। इनसे बड़े जो थे राम सिंह, उनसे खुश नहीं थे मालदेव राठौड़, इसीलिए उनको राज्य से निकाल दिया था। और राम सिंह मारवाड़ को छोड़कर चले गए थे मेवाड़ में। मेवाड़ के जो शासक थे वो थे महाराणा उदय सिंह, और महाराणा उदय सिंह ने राम राम सिंह को केलवा की जागीर दे दी थी। इसके अतिरिक्त इनसे और जो बड़े थे Chandrasen राठौड़ से उदय सिंह, या जिनको मोटा राजा उदय सिंह के नाम से इतिहास में जाना जाता है, तो उदय सिंह को भी मालदेव राठौड़ ने फलोदी की जागीर दे दी थी और इन दोनों के स्थान पर इन दोनों से छोटे Chandrasen को अपना उत्तराधिकारी घोषित कर दिया था। अब इसका क्या परिणाम होगा कि जब बड़े भाइयों को छोड़कर, जो कि रीति चलती आई थी, बड़े भाइयों को छोड़कर अगर छोटे भाई को राजा बनाया जाएगा, शासक बनाया जाएगा, तो बड़े भाई नाराज होंगे। बड़े भाई इस प्रयास में रहेंगे कि किसी प्रकार वापस मारवाड़ का राज्य हथिया लिया जाए और गुटबाजी जो है वो चालू हो जाएगी। तो यहां पर राम सिंह और उदय सिंह दोनों ही इस अवसर की तलाश में थे कि किसी प्रकार वो मारवाड़ पर अधिकार कर सकें। तो उनको एक अवसर मिला भी, और वो अवसर क्या था, जैसा हम अध्ययन करते हैं हमको पता चलता है कि राव Chandrasen ने एक बार गुस्से में आकर एक चाकर की हत्या कर दी थी। अब इसके कारण राव Chandrasen के ही जो कुछ सरदार थे, राठौड़ सरदार, वो इनके इस निर्णय से नाराज हुए कि आपने ये न्याय नहीं किया है, अन्याय किया है। और इसके कारण राव Chandrasen के जो सरदार थे उन्होंने राम सिंह और उदय सिंह के साथ में, यानी इनके बड़े भाइयों के साथ में गठबंधन कर लिया और उनको आमंत्रित किया कि आप आइए और मारवाड़ की स्थिति को डिस्टर्ब करिए। तो इसी के कारण एक तो राम सिंह केलवा को छोड़कर आए, उन्होंने सोजत पर आक्रमण किया, सोजत में लूटपाट की। इसके अतिरिक्त उदय सिंह भी आए। उदय सिंह हालांकि फलोदी की जागीर उनके पास में थी, लेकिन उदय सिंह ने भी मारवाड़ में डिस्टर्बेंसेज यानी व्यवधान करना पैदा किया, जिसके कारण अब राम सिंह को अपने ही भाइयों के साथ में युद्ध लड़ना पड़ रहा है। राम सिंह सॉरी Chandrasen को, जिसके कारण Chandrasen को अपने ही भाइयों के साथ में अब युद्ध लड़ना पड़ रहा है। और Chandrasen को अपने भाई उदय सिंह के साथ में युद्ध लड़ना पड़ा, और यह युद्ध था लोहावट का। और लोहावट के युद्ध में इन्होंने राव Chandrasen ने अपने भाई उदय सिंह को पराजित कर दिया, जिसमें उदय सिंह अपनी जान बचाकर यहां से निकल गए। ठीक है, अब लेकिन यहां इसका परिणाम क्या हुआ, ये घर की लड़ाई तो चालू हो गई ना, और घर की लड़ाई में फायदा किसका, बाहर वाले का। तो यहां राव Chandrasen के जो बड़े भाई थे राम सिंह, वो पहुंच गए Akbar के पास में सन पंद्रह ईस्वी में, और Akbar से यह कहा कि आप हमारी सहायता करो। तो Akbar को भी यही अवसर चाहिए था। Akbar के पास में जब राम सिंह पहुंचे तो Akbar ने अपने सेनानायक हुसैन कुली खां को भेजा कि मारवाड़ पर यानी जोधपुर पर आक्रमण कर दो। और जोधपुर पर पंद्रह ईस्वी में आक्रमण किया गया, कुछ जगह पंद्रह भी दिया हुआ है। तो पंद्रह ईस्वी में जब Akbar की सेना ने जोधपुर पर आक्रमण किया तो उसका अधिकार तो जोधपुर हो गया, जोधपुर पर हो गया, और राव Chandrasen को यहां से Jodhpur को छोड़कर जाना पड़ा भाद्राजून में, क्योंकि Akbar की जो सेना थी वो मारवाड़ की सेना के मुकाबले काफी विशाल भी थी और इनके मुकाबले अच्छे शस्त्रों का उपयोग भी करती थी और भली प्रकार से प्रशिक्षित भी थी। तो राव Chandrasen को यहां पर Jodhpur को छोड़कर कहां जाना पड़ा? भाद्राजून जाना पड़ा। यानी कि आपसी लड़ाई के कारण Akbar को एक मौका मिल गया था मारवाड़ के आंतरिक मामलों में इंटरफेयर करने का। अब इसके बाद क्या हुआ, किस प्रकार से Akbar का मारवाड़ में या राजपुताना में वर्चस्व बढ़ता गया, तो उसके लिए हमको चलना पड़ेगा एक दरबार की ओर, और वो दरबार है नागौर दरबार, जो कि सन 1570 में Akbar ने नागौर में लगाया था। देखिए, इस दरबार में Akbar ने अपने किन उद्देश्यों की पूर्ति की, इस दरबार में राजपुताना के कौन से ऐसे शासक थे जो Akbar की अधीनता स्वीकार करने के लिए पहुंचे थे, और इस दरबार के बाद में राजपुताना के शासकों से ही Akbar ने राजपुताना की रियासतों में इंटरफेयर करना शुरू किया और फिर अपना प्रभाव बढ़ाना शुरू किया। तो नागौर दरबार की एक बार चर्चा करते हैं कि Akbar अजमेर आया हुआ था। अजबर, अजमेर के बाद में वो नागौर की ओर गया और नागौर में कुछ समय के लिए उसने अपना दरबार लगाया, जिसको Akbar का नागौर दरबार कहा जाता है, जो कि 1570 में लगा। अब यहां पर Akbar ने देखिए एक तो आम लोगों से जुड़ने की कोशिश की। Akbar ने क्या किया कि इस समय नागौर में, इस क्षेत्र में अकाल की स्थिति थी और अकाल के कारण यहां पर पानी की समस्या थी, तो Akbar ने एक तालाब बनवाया और उस तालाब का नाम रखा गया शुक्र तालाब। तो प्रयास यह था कि लोगों में यह मैसेज जाए कि Akbar आपके हितैषी हैं, जिसके कारण आम लोग, आम जनता सीधे Akbar से जुड़ा हुआ महसूस करे। तो एक तो Akbar ने इस ओर ध्यान दिया। इसके अतिरिक्त यहां नागौर के दरबार में राजपुताना के शासकों की क्या प्रवृत्ति है, कौन से राजपुताना के शासक ऐसे हैं जो Akbar की अधीनता स्वीकार करने को तैयार हैं या Akbar के आश्रित शासक के रूप में कार्य करने को लेकर तैयार हैं, ये स्थिति भी स्पष्ट हो जाए। तो यहां पर हुआ ऐसा कि राजपुताना के काफी शासक थे जो नागौर दरबार में पहुंचे। जैसे एक तो बीकानेर के जो शासक थे राव कल्याणमल, वो नागौर दरबार में आए, वो अपने पुत्र राय सिंह को भी लेकर आए और अपने पुत्र पृथ्वीराज राठौड़ को भी लेकर आए। पृथ्वीराज राठौड़, इनकी थोड़ी सी मैं बात कर लेता हूं। देखिए, पृथ्वीराज राठौड़ को कहा जाता है डिंगल भाषा का हेरोंस। पृथ्वीराज राठौड़ Akbar के दरबार में रहा करते थे और इन्होंने काफी इनकी रचनाएं इन्होंने लिखी हैं, काफी पुस्तकें लिखी हैं जिनसे संबंधित सवाल कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछ लिया जाता है। जैसे एक तो इनके द्वारा लिखा गया है बेली कृष्ण रुक्मणी री, जिसमें भगवान कृष्ण और रुक्मणी के विवाह के बारे में इसमें लिखा गया है। इसके अतिरिक्त दशम भागवत रा दोहा और गंगा लहरी, ये सारी रचनाएं किसकी हैं? पृथ्वीराज राठौड़ की। अब ऐसा भी बताया जाता है कि पृथ्वीराज राठौड़ ने ही महाराणा प्रताप के पत्र के बदले में उनको एक पत्र लिखा था, जिसके कारण महाराणा प्रताप ने Akbar की अधीनता स्वीकार करने से मना कर दिया था और वापस Akbar के विरुद्ध संघर्ष करने को तैयार हो गए थे।
हालांकि उस पत्र की क्या ऐतिहासिकता थी, वास्तव में महाराणा प्रताप ने कभी Akbar की अधीनता स्वीकार करने के लिए पत्र लिखा हो या नहीं लिखा हो, इस संबंध में जो मेवाड़ रियासत थी उसके लेक्चर में मैंने काफी डिटेल से आपको समझाया है कि महाराणा प्रताप द्वारा वास्तव में इस प्रकार का कभी प्रयास किया भी होगा या नहीं किया गया होगा, वहां पर मैंने आपको समझा दिया था। लेकिन ऐसा बताया जाता है, मैं यहां पर पृथ्वीराज राठौड़ का परिचय दे रहा हूं इसलिए केवल इस विषय पर चर्चा कर रहा हूं कि ऐसा बताया जाता है कि जब महाराणा प्रताप ने Akbar को ऐसा कोई पत्र लिखा होगा तो उस पत्र के बदले में ही इन्होंने महाराणा प्रताप को पत्र लिखा था, जिसके कारण महाराणा प्रताप ने Akbar की अधीनता स्वीकार करने से मना कर दिया था। हालांकि ऐसा हुआ नहीं था। तो ये वो पृथ्वीराज राठौड़ थे। वापस मैं पॉइंट पर आ जाता हूं कि नागौर के उस दरबार में बीकानेर के शासक राव कल्याणमल, उनके पुत्र राय सिंह, उनके पुत्र मतलब कल्याणमल के पुत्र पृथ्वीराज राठौड़, ये नागौर दरबार में आए थे। इसके अतिरिक्त जैसलमेर के जो शासक थे रावल हरराय, भाटी शासक थे रावल हरराय, वो भी नागौर के इस दरबार में आए थे। रणथंबोर और बूंदी के जो शासक थे हाड़ा शासक सूरजन हाड़ा, वो भी यहां पर आए थे। अब पॉइंट आप गौर करना, सबसे इंपॉर्टेंट गौर करने वाली बात है कि नागौर के इस दरबार में मारवाड़ के शासक राव Chandrasen भी आए थे। इसके अतिरिक्त Chandrasen के जो नाराज भाई थे राम सिंह और उदय सिंह भी यहां पर पहुंचे थे Akbar को प्रसन्न करने के लिए, Akbar के साथ में मेल मिलाप बढ़ाने के लिए, अपनी स्थिति को मजबूत करने के लिए। लेकिन हमारा फोकस तो किस पर है? राव Chandrasen पर है। तो Chandrasen पर हम अपना ध्यान केंद्रित करते हैं कि राव Chandrasen नागौर के इस दरबार में तो आए, कहां से आए थे? भाद्राजून से, क्योंकि पहले जोधपुर पर Akbar की सेना का अधिकार हो गया था तो राव Chandrasen को जोधपुर छोड़कर भाद्राजून जाना पड़ा था। और जब ये नागौर दरबार का आयोजन हुआ 1570 ईस्वी में, तो उस समय राव Chandrasen भाद्राजून में ही थे और भाद्राजून से वो आए थे नागौर में Akbar से मिलने के लिए। लेकिन यहां पर जब उनको लगा कि मेरी स्थिति सम्मानजनक नहीं है, इसके अतिरिक्त Akbar जो है वो राजपुताना के शासकों का उपयोग अपनी स्वार्थ सिद्धि के लिए कर रहा है, तो राव Chandrasen नागौर दरबार को छोड़कर वापस कहां चले गए? भाद्राजून चले गए। जिसके बाद अब Akbar ने निरंतर राव Chandrasen को पराजित करने के लिए, राव Chandrasen को बंदी बनाने के लिए लगातार सेनाएं भेजी, लेकिन राव Chandrasen उनकी पकड़ में नहीं आए। जब वो भाद्राजून गए तो Akbar ने राव Chandrasen को बंदी बनाने के लिए भाद्राजून में अपनी एक सेना भेज दी। तो राव Chandrasen को भाद्राजून को छोड़कर जाना पड़ा सिवाना। सिवाना जो कि वर्तमान में आता है बाड़मेर जिले में, सिवाना जिसको कहा जाता है मारवाड़ के शासकों की शरण स्थली। तो जब वो सिवाना गए तो Akbar ने सिवाना में भी एक सेना भेज दी थी। अब सिवाना पहुंचने से पहले Akbar की सेना ने क्या किया, सोजत पर आक्रमण किया। और सोजत का उस समय जो शासक था वो था कल्ला राठौड़। तो कल्ला राठौड़ को पराजित किया। कल्ला राठौड़ को पराजित करने का कारण यह था कि कल्ला राठौड़ राव Chandrasen के करीबी थे। हालांकि कल्ला राठौड़ राव Chandrasen के जो बड़े भाई थे राम सिंह, उनके पुत्र थे, लेकिन कल्ला राठौड़ राव Chandrasen के करीबी थे। इसीलिए Akbar की सेना की यह योजना रही कि राव Chandrasen अगर बंदी नहीं बनाए जा रहे, राव Chandrasen अगर पकड़ में नहीं आ रहे, तो सबसे पहले इनके जो निकट संबंधी हैं, इनके क्लोज जो हैं, उनको पराजित किया जाए, उनको परेशान किया जाए और उसके बाद फिर राव Chandrasen को कमजोर करने की कोशिश की जाए। तो सोजत में कल्ला राठौड़ को पराजित किया, सिवाना पर भी आक्रमण किया गया, जिसके कारण अब राव Chandrasen को सिवाना को छोड़कर, सिवाना उन्होंने दिया पत्ता राठौड़ को, तो सिवाना का नेतृत्व पत्ता राठौड़ को छोड़कर अब राव Chandrasen को सिवाना छोड़कर भी आगे की ओर जाना पड़ा। लेकिन इसके बाद अब वो जंगलों में रहकर छापामार युद्ध नीति से Akbar के विरुद्ध लड़ते रहे, लेकिन अंतिम समय तक 11 जनवरी सन 1581 ईस्वी को जब उनकी मृत्यु हुई थी पाली के सारण के जंगलों में, तब तक उन्होंने अपनी मृत्यु तक Akbar की अधीनता स्वीकार नहीं की और मृत्यु से पहले सोजत का क्षेत्र भी जीत लिया था। अभी मैं चर्चा करूंगा सारी, सोजत का क्षेत्र भी जीत लिया था। तो जंगलों में रहते हुए, भटकते हुए, छापामार युद्ध नीति से लड़ते हुए वो Akbar के विरुद्ध संघर्ष करते रहे। इसी के कारण उनको कहा जाता है मारवाड़ का प्रताप, और उनकी उपलब्धियों को भुला दिया गया, इसीलिए कहा जाता है उनको मारवाड़ का भूला बिसरा राजा। मारवाड़ का प्रताप क्यों कहा जाता है? क्योंकि महाराणा प्रताप ने भी Akbar के विरुद्ध जो संघर्ष किया था, जंगलों में रहते हुए, जंगलों में भटकते हुए छापामार युद्ध नीति का अनुसरण किया था और उन्होंने भी कभी भी Akbar की अधीनता स्वीकार नहीं की थी। तो महाराणा प्रताप से पूर्व इस तरह का कार्य किस शासक के द्वारा किया गया था? राव Chandrasen के द्वारा किया गया था। लेकिन फिर भी दोनों ही शासकों के बीच में काफी अंतर भी था और काफी समानताएं भी थी, उसकी भी मैं आपके साथ में चर्चा करूंगा। अब मैं वापस लौट कर आ जाता हूं Akbar की सेना के साथ में राव Chandrasen का जो संघर्ष हो रहा है, वापस पीछे की ओर चलते हैं और फिर से आ जाते हैं हम नागौर दरबार में, 1570 का नागौर दरबार, और बात करते हैं कि इस नागौर दरबार के बाद Akbar को किस तरह का पॉलिटिकल बेनिफिट हुआ। तो देखिए, एक तो बीकानेर के शासक राव कल्याणमल Akbar के नागौर दरबार में आ गए थे, यानी बीकानेर के जो शासक हैं अब वो Akbar के आश्रित शासक के रूप में हो गए। जैसलमेर के भी शासक आ गए थे रावल हरराय भाटी। इसके अतिरिक्त तो और भी काफी शासक थे, जैसे रणथंभौर और बूंदी के जो शासक थे सूरजन हाड़ा। तो नागौर दरबार के बाद अब राजपुताना में यह स्थिति स्पष्ट हो गई, क्लियर हो गई कि कौन से शासक हैं जो Akbar को सपोर्ट करते हैं और कौन से शासक हैं जो Akbar का विरोध कर रहे हैं। और इस समय Akbar का सबसे ज्यादा विरोध करने वाले शासकों में कौन थे? राव Chandrasen. अब Akbar ने यहां पर क्या किया कि बीकानेर के जो शासक थे राव कल्याणमल, जो उनके आश्रित शासक के रूप में हो चुके थे, तो उनके पुत्र राव कल्याणमल के पुत्र को राय सिंह को सन 1572 में जोधपुर का प्रशासक नियुक्त कर दिया। जोधपुर की जिम्मेदारी राय सिंह को संभला दी। इसके विपरीत देखो, राव Chandrasen के जो बड़े भाई थे वो भी तो नागौर दरबार में गए थे, वो भी तो इसी उम्मीद से गए थे ना कि Akbar उनको जोधपुर का अधिकार दे दे, जोधपुर का राज्य दे दे। तो Akbar ने यहां पर देखिए क्या किया, किसी को भी राव Chandrasen के भाइयों में से किसी को भी जोधपुर देने का आश्वासन तो नहीं दिया, लेकिन फिर भी उनको किसी प्रकार से कुछ क्षेत्र देकर संतुष्ट बनाए रखा। जैसे जोधपुर के वास्तव में अगर बड़े होने के नाते अगर हम माने किसी को उत्तराधिकारी तब तो राम सिंह हो सकते हैं, क्योंकि वो सबसे बड़े थे। तो Akbar ने क्या किया, राम सिंह को शाही सेना में सम्मिलित कर दिया और उनको भेज दिया मिर्जा बंधुओं का दमन करने के लिए, यानी कि जोधपुर से ध्यान हटाने के लिए मिर्जा बंधुओं का दमन करने के लिए भेज दिया। इसके अतिरिक्त जो शासक, जो उनके भाई थे राव Chandrasen के, उदय सिंह, उनको भी समवाली के क्षेत्र पर आक्रमण करने का आदेश दे दिया। समवाली का क्षेत्र जो कि वर्तमान में बाड़मेर जिले में आता है, तो समवाली के क्षेत्र पर आक्रमण करने का जब आदेश दिया तो वो क्षेत्र उदय सिंह के पास में आ गया। इसके कारण Akbar की एक प्रॉब्लम और सॉल्व हो गई। वहां पर गुजरों का विरोध था, तो Akbar ने उदय सिंह की सहायता से, देखो उदय सिंह को खुश भी कर दिया और उदय सिंह की सहायता से गुजरों का दमन भी कर दिया। लेकिन मेन पॉइंट पर आता हूं मैं, मेन स्थान पर आता हूं कि Akbar का जोधपुर पर अधिकार हो गया। जोधपुर पर अधिकार होने का देखो Akbar को क्या एडवांटेज मिला कि एक तो Akbar का मेवाड़ रियासत की ओर जो अभियान चलेगा, तो मेवाड़ रियासत को अगर किसी भी प्रकार से मारवाड़ रियासत से कोई सहयोग मिलने की संभावना हो तो Akbar ने इस सहयोग मिलने की संभावना को समाप्त कर दिया। और इसके अतिरिक्त Akbar ने क्या किया, अब अगर उसको गुजरात की ओर कोई अभियान चलाना है तो वो मारवाड़ के रास्ते आसानी से गुजरात की ओर कोई अभियान चला सकता है। यानी कि मारवाड़ जो कि राजस्थान का एक केंद्र था, पश्चिमी राजस्थान का, वो Akbar के हाथों में आ गया और Akbar अब अपनी यहां पर जड़ें जमा सकता था। तो ये तो हो गई नागौर दरबार की बात। अब नागौर दरबार की बात के बाद में हम वापस चल लेते हैं राव Chandrasen की ओर। तो राव Chandrasen जोधपुर हारे, जोधपुर को छोड़कर उनको जाना पड़ा भादराजून, भादराजून के बाद फिर सिवाना जाना पड़ा, सिवाना के बाद फिर उनको जंगल में भी रहना पड़ा। कुछ समय के लिए उनको बांसवाड़ा का जो क्षेत्र है, डूंगरपुर बांसवाड़ा का क्षेत्र, वहां पर भी कुछ समय के लिए उनको शरण लेनी पड़ी। फिर अपने जीवन के अंतिम समय में वो पाली की ओर चले गए, वहां सारण के जंगलों में 1581 में उनकी मृत्यु हो गई थी। अब देखो यहां पर अगर राव Chandrasen चाहते, हालांकि आप ये देख रहे हैं कि राव Chandrasen एक स्थान को छोड़कर दूसरे स्थान पर जा रहे हैं, लेकिन संघर्ष वो कंटिन्यू कर रहे हैं। अगर वो भी चाहते तो राजपुताना के बाकी शासकों की भांति Akbar की अधीनता स्वीकार कर लेते। Akbar की अधीनता स्वीकार कर लेते तो इसके कारण क्या होता, Akbar उनको मारवाड़ का शासक मान लेता, जोधपुर का राज्य भी आराम से मिल जाता, मारवाड़ के जो काफी क्षेत्र हैं वो भी राव Chandrasen को मिल जाते। राव Chandrasen आराम से खुशी खुशी सुख के साथ में अपना जीवन व्यतीत कर सकते थे। लेकिन बावजूद इसके उन्होंने अपनी स्वतंत्रता की रक्षा के लिए, अपनी फ्रीडम के लिए संघर्ष का जो मार्ग था, कष्टों का जो मार्ग था, उस मार्ग का चुनाव किया, बजाय इसके कि आसानी से बैठे बैठे वो मारवाड़ रियासत पर Akbar की छत्र छाया में आराम से मारवाड़ राज्य का संचालन कर सकते थे, जबकि उन्होंने ऐसा नहीं किया।
उनके साथ में कुछ ऐसी भी स्थितियां हुई जिसका हम अध्ययन करते हैं, हमको पता चलता है कि जब वो दर दर भटकने को मजबूर थे, जब वो Akbar की सेना के साथ में संघर्ष कर रहे थे, कुछ एक बार उन्होंने Akbar के सेना नायकों को भी मार गिराया और सोजत के क्षेत्र पर भी उन्होंने वापस अपना अधिकार कर लिया था। तो उस समय उनकी ऐसी स्थिति हो गई थी कि उनको अपने जो कीमती रत्न हैं वो बेचकर अपना खर्चा निकालना पड़ रहा था, अपनी सेना का व्यय उठाना पड़ रहा था। उन्होंने अपने जो कीमती रत्न हैं उनके पिता के मालदेव राठौड़ के, वो मेवाड़ के शासक को बेचे, जिसकी कीमत लगभग साठ हजार की रकम के आसपास बताई जाती है। तो उससे उन्होंने अपनी जो सेना का खर्चा है वो कुछ समय के लिए चलाया। इसके अतिरिक्त पंद्रह सौ पिचहत्तर ईस्वी में जैसलमेर के जो शासक थे रावल हरराय भाटी, उन्होंने पोखरण पर आक्रमण कर दिया था। तो पोखरण जो है हरराय भाटी जीत तो नहीं सके, क्योंकि पोखरण का जो क्षेत्र है वो Chandrasen के ही अधीन आता था और Chandrasen ने पोखरण के किले की देखरेख के लिए जिस व्यक्ति को नियुक्त कर रखा था उनका नाम था आनंद राम पंचोली। तो रावल हर राय आनंद राम पंचोली को हरा नहीं सके। जब तीन चार महीने तक घेराबंदी रखी, उसके बावजूद जब नहीं हरा सके तो वहां पर हरराय भाटी ने राव Chandrasen के राव चंद्र के Chandrasen के साथ में एक समझौता किया कि आप मुझे पोखरण का क्षेत्र दे दें, इसके लिए मैं आपको एक लाख की रकम दूंगा और जब वापस Jodhpur रियासत पर आपका अधिकार हो जाएगा तो आप एक लाख की वो रकम मुझे देकर वापस पोखरण का क्षेत्र ले लेना। कहने का मतलब यह है कि राव Chandrasen को अपना व्यय, अपना खर्चा उठाने के लिए, अपनी सेना का खर्चा उठाने के लिए पोखरण के क्षेत्र को भी देना पड़ा। किसको? हरराय भाटी को। तो यानी इतने कष्टों को सहने के बावजूद भी वो अभी तक केवल क्यों संघर्ष कर रहे हैं? क्योंकि स्वतंत्रता का जो विचार है वो उनके मन में साहस और वीरता का जो भाव है वो पैदा कर रहा है। इसीलिए अगर हम राव Chandrasen की तुलना महाराणा प्रताप से करें या महाराणा प्रताप की तुलना राव Chandrasen से करें, क्योंकि दोनों ने ही अपनी स्वतंत्रता को महत्व दिया, ना कि राजकीय सुखों को। इसीलिए राव Chandrasen को हम कह सकते हैं मारवाड़ का प्रताप, मारवाड़ का भूला बिसरा राजा, महाराणा प्रताप का पथ प्रदर्शक या महाराणा प्रताप का अग्रज। इन सब नामों से अगर हम Chandrasen को कहते हैं तो इसमें कुछ भी गलत नहीं है। लेकिन फिर भी महाराणा प्रताप और राव Chandrasen के मध्य अगर हम तुलना करें तो महाराणा प्रताप की जो रणनीति थी उसमें ज्यादा व्यवहारिकता थी और महाराणा प्रताप Akbar को ज्यादा टक्कर दे सके थे, ज्यादा अच्छे से संघर्ष कर पाए थे। एक बार हम उसकी थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। जैसे राव Chandrasen को अपने संघर्ष के समय में आर्थिक इनकी जो स्थिति थी वो काफी खराब थी और अपनी आर्थिक स्थिति को मजबूत करने के लिए मैं अब ये जो बातें बता रहा हूं ये महाराणा प्रताप और राव Chandrasen के मध्य क्या अलग अलग बातें थी जो दोनों को अलग करती है, मैं उस पर चर्चा कर रहा हूं। तो राव Chandrasen की जो आर्थिक स्थिति है वो काफी खराब हो गई थी, इसीलिए इन्होंने और इनकी सेना ने मारवाड़ के जो कुछ पुरोहित थे उनसे लूटमार की, यानी कि जिस रियासत पर इनका अधिकार हुआ करता था उसी रियासत के लोगों पर इनके द्वारा आक्रमण किए गए, उनसे धन लूटा गया, जिसके कारण मारवाड़ के जो लोग हैं, जो पुरोहित थे, वो इनसे अप्रसन्न थे और इनको अपने आपत, इनको विपत्ति के काल में बांसवाड़ा और डूंगरपुर के क्षेत्र में शरण लेनी पड़ी थी। जबकि इसके विपरीत महाराणा प्रताप ने क्या किया था, अपनी आर्थिक स्थिति को मजबूत करने के लिए, पैसा जुटाने के लिए उन्होंने मेवाड़ के निवासियों पर या मेवाड़ के क्षेत्र पर कभी भी लूटपाट नहीं की। महाराणा प्रताप ने क्या किया, मालवा का जो क्षेत्र था या गुजरात का जो क्षेत्र जो क्षेत्र था, यानी कि जो क्षेत्र मुगलों के अधीन आया करते थे, महाराणा प्रताप वहां डिस्टर्बेंस पैदा करते थे, महाराणा प्रताप वहां लूटपाट किया करते थे ताकि वो पैसा जुटा सके अपने संघर्ष के लिए। एक तो ये इन दोनों को अलग करती है। दूसरा क्या है कि महाराणा प्रताप की जो नीति है वो ज्यादा व्यवहार परक थी, ज्यादा व्यवहारिक नीति थी बजाय Chandrasen के। महाराणा प्रताप ने मेवाड़ के क्षेत्र के लोगों को जोड़ने का काम किया था, उनमें एक संघर्ष करने की भावना का संचार कर दिया था, जबकि इस प्रकार का कुछ काम जो है वो राव Chandrasen नहीं कर पाए थे। इसके अतिरिक्त राव Chandrasen जब Akbar के साथ में संघर्ष कर रहे थे तो इतना प्रभावी संघर्ष नहीं कर सके, Akbar की सेना की हालत वो खराब नहीं कर सके जितनी महाराणा प्रताप के द्वारा कर दी गई थी। मैंने मेवाड़ रियासत के पार्ट में आपके साथ में चर्चा की थी कि जब 1576 में हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था तो उस युद्ध के दौरान महाराणा प्रताप युद्ध भूमि से निकल गए थे जब वो घायल हो गए थे, लेकिन उस युद्ध के पश्चात में महाराणा प्रताप द्वारा मुगलों की हालत इस प्रकार से कर दी गई थी कि वो बंदी की भांति, कैदियों की भांति अपना जीवन वहां पर बिता रहे थे और उनको एक तो कच्चे आमों पर निर्भर रहना पड़ रहा था और इसके अतिरिक्त तो वो खुद के ही घोड़ों को और ऊंटों को काट काट कर खा रहे थे। मैंने बाकायदा वहां पर जो सोर्सेज थे उनका भी रेफरेंस दे दिया था। तो यहां पर महाराणा प्रताप और राव Chandrasen के मध्य जो समानताएं थी या जो विषमताएं थी, जो अलग-अलग बातें थी, उनकी मैंने काफी डिटेल से आपके साथ में चर्चा की है और मैंने प्रयास किया है कि राव Chandrasen के संबंध में मैं आपको अच्छे से बता सकूं। राव Chandrasen के बारे में भी आप ध्यान रखें, क्योंकि जिस प्रकार महाराणा प्रताप ने राजकीय सुखों को त्याग कर Akbar का विरोध किया, Akbar के साथ में संघर्ष किया, ऐसा ही काम राव Chandrasen के द्वारा किया गया था और इन्होंने भी अपनी स्वतंत्रता की रक्षा के लिए राजकीय सुखों को, राजकीय वैभव को त्याग दिया। तो 11 जनवरी 1581 में इनका निधन हो गया था और पाली के सारण में जहां इनका स्मारक बना हुआ है वहां ये घोड़े पर बैठी हुई इनकी मूर्ति है। इनके आगे पांच स्त्रियां भी अंकित हैं जो इस बात को प्रमाणित करती हैं, संभवतः इस बात का प्रमाण हो सकती हैं कि इनकी मृत्यु पर उस समय पांच जो रानियां हैं वो सती हुई होंगी। अब इस लेक्चर में हम राव Chandrasen के बारे में देख चुके हैं और राव Chandrasen के पश्चात अब मारवाड़ रियासत में आगे क्या हुआ उसके बारे में हम चर्चा करेंगे मारवाड़ रियासत के नेक्स्ट पार्ट में। Thank you.